उगहे सूरज देव।
सभी देशवासियों को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ बिहार में छठ पूजा में बनाया जाने वाला पकवान ठेकुआ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया है मैंने दो कप के बराबर आटा। तो इस मैं पहले से ही मैंने दो कप के बराबर आटा डाल लिया है और अब मैं डालूँगी इसमें एक कप मैदा और डालूँगी एक कप सूजी। तो यहाँ पर मैंने एक कप सूजी भी डाल दिया है और थोड़े से सौंफ इसमें जो कि अलग सा एक स्वाद आ जाए। और उसके बाद डाला है मैंने कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल। तो यहाँ पर मैंने आधा नारियल इसमें डाल दिया है और मोयन के लिए डाला है यहाँ पर मैंने घी, तो इसको मोयन कर लेंगे। और उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल रही हूँ चीनी। तो ये पिसी हुई चीनी है और एकदम महीन नहीं, बिल्कुल दरदरी वाली जो चीनी होती है वो। तो उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा घी और डाल लिया था क्योंकि ये अच्छे से मोयन नहीं हुआ था। तो अब दूध से हम आटे को अच्छे से गूंद लेंगे। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है, नॉर्मल आटा लगाना है। तो मैंने यहाँ पर आटे को अच्छे से गूंद लिया है और उसके बाद अब हम जब आटा गूंद जाएगा तो उसको 10 से 15 मिनट रख लेंगे और उसके बाद उसमें से छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। और वैसे तो इसको बनाने के लिए सांचा होता है, अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप किसी भी टूल से इसमें आकार दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस तरह इसमें आकार दे रही हूँ अलग-अलग तरीके से और मैं लंबे वाले भी बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैं लंबे वाले बना रही हूँ और इस तरह इसमें मैंने पत्ती का शेप का आकार दे दिया है। तो उसके बाद इन सबको जब हम बना लेंगे तो धीरे-धीरे इसको फ्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर तेल गरम हो चुका है। जब अच्छे से गरम हो जाए तो आंच धीमी कर लीजिएगा और उसके बाद एक-एक करके ये ठेकुए को इसमें डाल लीजिएगा और धीमी आंच पर पकने दीजिएगा। और जैसे ही ऊपर से थोड़ा सा हल्के से ब्राउन हो जाए तो इनको धीरे से पलट लीजिएगा और जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक इनको पकने दीजिएगा और उसके बाद इनको निकाल लीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक जो पहले डाले थे उनको निकाल लिया है और इसी तरह मैंने दूसरे शेप के जो बनाए थे उनको भी मैं इसी तरह यहाँ पर फ्राई कर लूँगी। तो मैंने जो दूसरे शेप के बनाए थे उनको मैं यहाँ पर आप फ्राई करती हूँ। तो देखिए थोड़ी देर बाद ये भी बन के तैयार हो जाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं ये, खाने में एकदम कुरकुरे लगते हैं। और जैसे ही ये बन के तैयार हो जाते हैं उस समय सॉफ्ट होते हैं और जैसे ये ठंडे हो जाएंगे तो ये कुरकुरे अपने आप हो जाएंगे। तो इन्हें बना के इस तरह रख लीजिएगा और किसी भी डब्बे में
पाँच से दस दिनों तक आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, comment कीजिएगा।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।